नमस्कार। हमारी आज़ादी की 75वीं सालगिरह के इस अवसर पर Unplugged Saurabh के इस स्पेशल episode में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत। आज आज़ादी के 75 सालों बाद हमारे स्वतंत्रता संग्राम के बारे में शायद ही कोई ऐसी बात होगी जो कहने सुनने से रह गई होगी, लेकिन एक बात ज़रूर है, भारत के इतिहास का एक आयाम ऐसा भी है जो अब तक अनछुआ है। देखिए, 75 साल पहले भारत कोई पहली बार स्वतंत्र नहीं हुआ था। अंग्रेज़ों से पहले भी कई साम्राज्यवादी देशों ने भारत को अपना गुलाम बनाया था। कभी मुगल, कभी पोर्तुगीज, कभी डच, इन जैसे साम्राज्यवादी देशों ने हमेशा भारत को अपना लक्ष्य बनाया था। लेकिन वो क्या बात थी कि एक ताकतवर देश होने के बावजूद बार-बार हमें पारतंत्र का सामना करना पड़ा। देखिए, मेरे मानने में भारत को स्वातंत्र्य कैसे मिला, इससे ज़्यादा हमारे लिए ये समझना ज़रूरी है कि भारत हमेशा पारतंत्र में क्यों जाता आ रहा है। देखिए, कोई जहाज़ अगर बार-बार डूब रहा है और हर बार कोई ना कोई अपनी जान की बाजी लगाकर उस जहाज़ को बचा रहा है, इसका मतलब यह है कि उस जहाज़ में कोई तकनीकी खराबी है। हम सिर्फ उस जहाज़ के डूबने और बचाने वालों पे फोकस कर रहे हैं। हमने उस जहाज़ को बचाने वालों के बलिदान को ग्रांटेड ले लिया है, उनके महिमा मंडन को ही अपना कर्तव्य समझ लिया है, जबकि हमें समय रहते उस जहाज़ को ठीक कर लेना चाहिए। मैं उस जहाज़ की तकनीकी खराबियों के बारे में बात कर रहा हूं, मैं भारत की बात कर रहा हूं। और क्या है ये तकनीकी खराबी? उस तकनीकी खराबी का नाम है हमारी कमजोर मानसिकता। देखिए, किसी भी राष्ट्र के निर्माण में या किसी भी समाज की प्रगति में अगर बुनियादी तौर पर कोई फैक्टर सबसे महत्वपूर्ण है तो वो है उस समाज की मानसिकता। भारत के एक महान फिलोसोफर आचार्य रजनीश कहते थे, भारत गुलाम इसलिए नहीं बना क्योंकि अंग्रेज बहुत ताकतवर थे, भारत गुलाम इसलिए भी नहीं बना क्योंकि अंग्रेज साम्राज्यवादी थे, बल्कि भारत गुलाम इसलिए बना क्योंकि हमारी मानसिकता गुलामों वाली है। अंग्रेजों ने भारत पर 150 साल तक राज्य किया। ये बात आज हमारे लिए महज एक वाक्य हो सकती है, परीक्षा में पूछे जाने वाले किसी एक सवाल का जवाब हो सकती है, लेकिन क्या आप हमारी इन 150 सालों की दास्तान के पीछे छुपी उस कमजोरी को देख सकते हैं? कैसे कोई देश 150 साल तक गुलाम रह सकता है? कुछ सहयोग तो जरूर हमसे भी मिला होगा, यूं ही नहीं कोई किसी पर 150 साल तक राज कर सकता। अब शायद आप ये सोचेंगे कि आज़ादी के 75 सालों बाद मैं इन किन बातों में उलझ गया, पारतंत्र, साम्राज्यवाद, गुलामी, ये तो सब बीती हुई बात है, इनका हमारे प्रेजेंट से, हमारे वर्तमान से क्या ताल्लुक? ताल्लुक है मानसिकता, मेंटालिटी। Unplugged Saurabh के माध्यम से मैं हर बार समाज के जिस डायमेंशन की तरफ लोगों का ध्यान लेकर जाना चाहता हूं वो है हमारी कमजोर मानसिकता।
क्या होती है कमज़ोर मानसिकता? इस कमज़ोर मानसिकता का सबसे बड़ा लक्षण यह है, ऐसी मानसिकता जो अपने निजी स्वार्थ के लिए समाज के बड़े से बड़े नुकसान को नज़रअंदाज कर सकती है। हमारी कमज़ोर मानसिकता जो हमें एक पुअर सोशल कल्चर की तरफ ले जाती है। आज जब भारत एक आर्थिक महासत्ता बनने जा रहा है, तब हमें हमारी आर्थिक सुधारणाओं के साथ-साथ हमारी सामाजिक सुधारणाओं के बारे में भी सोचना ज़रूरी है। क्योंकि देखिए, किसी भी देश का दुनिया में नंबर वन होना ना होना ये एक संयोग की बात हो सकती है, ये बात कई सारी परिस्थितियों पर निर्भर हो सकती है। लेकिन किसी भी देश का खुशहाल होना ये पूरी तरह से उस देश की लोगों की मानसिकता पर निर्भर होता है। देखिए, मेरा मानना है कि जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस, इन जैसे देश जो आज समृद्ध है, उनकी समृद्धि उनके एक स्टेबल सोशल कल्चर का बाय प्रोडक्ट है, वहाँ के स्थिर सामाजिक वातावरण का इनडायरेक्ट परिणाम है। लेकिन आज एक भारत जैसा देश जहाँ पे इंटरनल डिस्प्यूट इतना ज़्यादा है, आंतरिक कलह इतना ज़्यादा है, वो देश विकास की बात करे तो भी कहाँ तक। आज भारतीय युवाओं को पश्चिमी देशों का जो आकर्षण है उसका मूल कारण वहाँ का सोशल कल्चर है, वहाँ का सिस्टम है। ये तो हमारी सांत्वना है कि कोई अगर वहाँ जॉब करने जा रहा है तो हम ये समझते हैं कि वो पैसा कमाने के लिए जा रहा है। हाँ, एक बात ज़रूर है कि यहाँ से उसके जाने का कारण ज़रूर आर्थिक हो सकता है, लेकिन वहाँ से वापस ना आने का कारण वहाँ का सोशल कल्चर है, जहाँ समाज में एक सामंजस्यपूर्ण वातावरण है। आप समझ रहे हैं ना मैं किस सोशल कल्चर की बात कर रहा हूँ। यहाँ सड़कों पर थूकने वाले, कतारों में घुसने वाले, सोशल मीडिया पर किसी को किसी भी हद तक जाकर ट्रोल करने वाले, बेवजह सड़कों पर हॉर्न बजाने वाले, टॉक्सिक इम्पेशेंट लोग जो यहाँ का माहौल खराब कर रहे हैं। ये बहुत दुख की बात है कि आज लोगों में किसी के प्रति आदर की भावना नहीं है। सौजन्य, सामंजस्य, इन शब्दों की कोई गुंजाइश ही नहीं है। लेकिन मैं यहाँ ऐसे देश की व्याख्या कर रहा हूँ जहाँ हमें आपस में एक दूसरे के प्रति लगाव हो, समाज के किसी भी स्तर के लोगों में आपस में एक अपनेपन का भाव हो। हम एक बहुत कठिन और मुश्किल दौर से गुजरकर आज इस मुकाम तक पहुंचे हैं। अब हम एक बेहतर समाज डिजर्व करते हैं। आज जहां भारत दुनिया में अपनी एक मजबूत पहचान बना रहा है, वहीं दूसरी तरफ उसके लिए एक पूरक वातावरण निर्माण करना, एक हेल्दी सोशल एटमॉस्फेयर निर्माण करना, ये हमारी जिम्मेदारी है। और इसी कार्य को मेरा सामाजिक कर्तव्य समझकर Unplugged Saurabh के माध्यम से मैं इस विषय में लोगों के प्रति जागरूकता निर्माण करने की कोशिश कर रहा हूं। तो आज हमारे इस 75वें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर मैं मेरे दर्शकों से और मेरे देशवासियों से फिर से यही निवेदन करता हूं कि इस उद्देश्य में मेरा सहयोग दें। अपने देश के लोगों प्रति अपनी सद्भावना को जगाकर एक खुशहाल और बेहतर समाज के निर्माण के लिए अपने आप को तैयार करें। Unplugged Saurabh में आज इतना ही। जल्द ही मिलेंगे अपने अगले एपिसोड में एक नए विषय के साथ। तब तक देखते रहें Unplugged Saurabh.